इन्हों ने इस कड़ाई के अंदर इस खौलती भी कड़ाई में अपना हाथ डाल दिया था यह देखो यह देखो मतलब ऐसा लग रहा है मैं तो गरम गरम पानी में भी आप नहीं डालता है इसे सुपर नाते हुए तो ओते नमस्ते दोस्तों पकोड़े बनते वे तो आप सभी ने कहीं ना कहीं देखे ही होंगे घर में भी बनाए होंगे लेकिन क्या कभी आपने गरमा गरम तेल में अपने हाथ को डाल कर पकोड़े बनाते हुए या बनते हुए देखे हैं नहीं ना आज मैं आया हूँ और देखते हैं इनके गर्मा गर्म तेल में हाट डाल कर बनाने की जो पकोड़ों की जो विदी है ना वह मैं आपको दिखाता हूँ आज़ा इनकी दुकान नाम है किशन पकोड़ी वाले तो यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो अभी भीड भी लगी हुई है और यहां पर ज क्या नाम है आपका कनिया सिंग लोधा तो मुझे यह बताईए कि यह जो पकोड़े हैं और यह जो मसाला है सबसे पहले तुम्हें जानना चाहिए मसाला किस तरीके से तयार होता है यह सब चोला मोगर की दाल होती है दाल के अंदर अपने प्याज लसन मिर्ची अधर दनिय पाला पुदीना गरम मसाले होते हैं अच्छा क्या बात है और यह कितने टाइम से आप सहल कर रहे हो लोगों को यह हमारे साब 60-60 साल हो गए पकोडिया खिलाते हुए हमारे दादा जी करते थे पहले फिर हमारे पिता जी ताओ जी अब हम कर रहे है क्या बात है पकोडिया सरी अपने हवा बड़ी चोपड में पॉइंट है बड़ी चोपड से आवा में यह आमेर रोड की तरफ आओगे सुभाग्चोग सरकिल है अजी हवा में से नीचे उत्रोगे चांदी के टसकाल फिर सुभाग्चोग सरकिल और टाइमिंग्स क्या रहती आपकी अभी तो बा बात बहुत धन्यवाद में जानना चाहता हूं एक चीज़ा और भीया कि जैसे आप बोलों कि हम गर्मा करन तेल में हाट डाल के पकोड़े बनाते हैं तो आपके दादा जी भी तरीके से करते लोका तो उन्होंनों तो कभी उनका थियान भी नहीं है लेकिन यह तो अमने त काता जी पता जी का शिर्व माते साथ मि जा बात शै्था सो देखो जी यहां पे जो है यह फुइवियां तैयार हो सुद्धय नोस्का तो क्या मैं बे dairy सकता हूं कि सकता हूं कि उस्विश्चार आप टवनाते हैं गर्मा कि तेल में में आट डाल स्में दल निहां पर यहां बैकि यह देहीं इस कदर यह उतिए और यह सिधा इसके अंदर यह कडाई के अंदर क्या मस पकोडिया बन रहे है गर्म गरम एक्दम सडियों के टाइम वैसा यह जाए चासरा की छटनी के एक और दुबारा करोगे ओ शिट भाई ये तेल इतना खौलता हुआ है ना और इसमें उन्होंने अपना हाथ दिखाना एक बारी भाई हाथ पे खरोज तक नहीं है ऐसे पलटना कुछ नहीं हुआ है भाई हाथ में दुबारे दलबाने में विदर दोगा वही ठीक है ओके ओ भाई वाई साब देखा आप सभीने कि किस कदर इन्होंने इस गर्मा गरम खौलते हुए तेल में मैं इससे इतनी दूर खड़ा हूं यहां तक मुझे इसकी गर्माट महसुत हो रही है और यह दोनों भाईया इसमें हाथ डाल करके अपनी पकोडिया निकाल रहे हैं भाई क क्या बात है यहां पर असली खत्रों कि खिलाड़ी सुनिल शेटी को पढ़ाएं कि यह ओरैं यह देखो फ्लेम देखो यार कितनी तेज फ्लेम है और क्या तेल खौल रहा और क्या इननों ने हाट डाला वह दोनों तो आंत करना फटा बाइज देखरे हो लोग भी इनके पकोड़ी का आनद दे रहे हैं तो चल्ओं भी टेस्ट करते हैं यह तो देख लिए आपने आप आप टेस्ट करके बताते हैं कि टेस्ट में कासे होने वाला मतलब श्यार मैं मजबूर हो गया तो यह जो बैटर आप देख रहे हैं यह जो यह देखो जी कितना यूज क्वांटिटी में एक दिन में अगर मैं मानू के कितना आप यह बना देते हो और इसके बारे में आप कुछ बता रहे थे मुझे आपको यहां से पैक कर आओ और ले जाओ क्या बात है तो भी अप्राइजिंग क्या रहती है आपके मसाले की यह कच्छा मसाला अपने 160 रूपे किलो है यह देखो जी बढ़िया है दिखने में जो है यह प्यास देख सकता हूं मैं हरी मिट देख सकता हूं मैं धनिया है काफी सारी चीजें हैं और यह कौन सी दाल का होता है चोला मोगर की दाल होती है आप यह देखो और कैसे नो ने हाट डाला था मैं वह सोच तोच के अभी भी मेरा दिमाग कराब हो रहा है भाई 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 कि आप स्माइल देखो पहले भाई मलब इन्हों ने इस कडाई के अंदर इस खौलती भी कडाई में अपना हाट डाल दिया था और मातें पर इनके शिकस्त तक नहीं है बलकि मुस्कुरा हो रहे हैं करने के बाद कवाल है यह देखो यहां गर्वागरम त बहुत कमाल बंगे तयार है हमारी गर्मा गरम पकॉडियां यहां पर यह देखो क्या बाद है कलर बिल्कुल पढ़िया एकदम हो रहा है यह देखो जी फुल करारी दिखरी है एकदम है यह हो गया रेडी और अब यह आ जाएगी सीधा यह आ गई हमारे यहां पर पकॉडियां यह आ गई जी यह चटनी कौन सी होती है भी यह दनिया पोदीना टमाटर और गरम बसाला यह आ गई जी चटनी और यह बनके तयार है हमारे पकॉडे तो भाई देख तो ले आई आपने की किस कदर इन्होंने गरमा खरम तेल में अपना हाट डाल दिया तो चलिए यह तो भाईया है एड़स आफ देशीच के लिए बागे टेस्ट देख लिए है कि टेस्ट कैसा होने वाला है पकड़ने में इतनी जादा क्रिस्पी है ना यह चलिए टेस्ट करते हैं इनका यह फौल करिस्पी अब है है जमाने अंदर से सना खरमा ओेदाओ ईगलोओ बात तो सब्सक्रोदिक्स और क्या चाहिए कि इसके अधर मैं बात करूँ ना काफी जाधा क्रिस्पी तो पहले टेक्च्चर है इसका अंदर जादा मैंने बोला सॉफ्ट है और खाने में हलका सापको तीखा पन महसुद होगा राजिस्थान आयो यार आपको तीखा ना महसुद हो ऐसा हो नहीं सकता एक ना तीखा पन तो है और मसाले जो इन्हों ने इसमें यूज करें आहा क्या मदेदार है मदा आगया खाके इसको बहुत टेस्टी है अधर कभी आरे होना चाहिए उसको जरू ट्राय करना वाकई में बहुत स्वाद आई है चाय के साथ दे लो चाहिए यू ले लो बट लेना चटनी के साथ हरी वाली चटनी खाओ मजा आ जाएगा साथ में हलका हलका तीखा पन मजजा स्वाद बाट बढ़ी है इनके कर दो एप मार जाएगा साथ हम जड़ाएगा साथ में बटनी का वाली चाहिए लो चाहिए